Hey hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, सेफ़ होंगे एंड हेल्दी होंगे। आज मैं बहुत ही क्विक सी रेसिपी लेके आई हूँ bread pakora की, वो भी बिना फ्राई किए। सो, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ एक बड़े से बर्तन में बेसन ले लिया है। आप बेसन आ, मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच लिया है। आप कितना बनाने वाले हैं उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। बेसन में अब मैं कुछ स्पाइसेस ऐड कर दूँगी, वही रेगुलर के जो हमारे घर में मसाले होते हैं ना वही ऐड करेंगे। पिंच हल्दी ऐड कर रही हूँ, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे थोड़ा सा, और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर अगर आपको तीखा पसंद हो तो डालें, वरना स्किप कर सकते, क्योंकि आगे हम इसमें और भी चीज़ें ऐड करने वाले हैं। सो मैंने यहाँ पे नमक और हल्दी ऐड कर दिया है और अब इसे पानी से मिक्स करते हुए एक इस तरीके का बैटर बनाएँगे जो ना बहुत ज़्यादा रनी हो और ना बहुत थिक हो। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा मैंने किस तरीके का बैटर बनाया है, क्योंकि ब्रेड ना बहुत ज़्यादा मॉइस्चर को होल्ड करता है, बहुत ज़्यादा लेता है, तो हमें इसलिए बहुत थिक नहीं बनाना है। अब हम उसके बैटर में क्या करेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज, हरी धनिया और थोड़ी सी हरी मिर्ची ऐड कर देंगे। सो इसीलिए मैं कह रही थी मिर्च ऑप्शनल है, आप चाहो तो लाल मिर्च ऐड करो वरना ग्रीन चिली डाल लो, बहुत ही मज़े का बनता है। अब इन सारी चीज़ों का हम एक अच्छा मिक्स देंगे और थोड़ी देर बेसन को रख देंगे ताकि वो अच्छे से ना फूल जाए। तब तक हम ब्रेड वगैरह की देख लेते हैं। सो यहाँ पे मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ बैटर को, और आपको ब्रेड या तो आप ब्राउन ब्रेड में भी बना सकते हो या वाइट ब्रेड में भी बना सकते हो, आपके पास जो अवेलेबल हो आप उस पर बनाओ। मेरे पास यहाँ वाइट ब्रेड्स रखे हुए हैं, मैं यहाँ तीन ब्रेड्स के स्लाइस लेकर के आपको दिखा रही हूँ। आप चाहो तो इसको स्क्वायर भी काट सकते हो या ट्रायंगल भी काट सकते हो, या फिर आपको कोई डिफरेंट शेप में बनाना हो ना तो आप जैसे ग्लास या किसी कटोरी की हेल्प से भी उसे काट करके डिफरेंट शेप में भी बना सकते हो। बच्चों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। सो अब हमने क्या करना है, एक तवा रख देना है या फ्राइंग पैन रख दे, आपको जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो वो रख दे। मैंने यहाँ पे एक तवा रखा है, उस पर थोड़ा सा ऑयल आपको दिख रहा है, मैंने इतना ही ऑयल डाला है। अब उसे ना ब्रश की हेल्प से या स्पून की हेल्प से अच्छे से स्प्रेड कर देंगे ताकि हमारा तवा जो है वो ग्रीसी हो जाए और अच्छे से उस पर ऑयल की एक कोट आ जाए। अब हम आ, ब्रेड को लेंगे और बेसन में अच्छे से डिप कर देंगे। आपको दिख रहा होगा मैं उसे चारों साइड से अच्छे से घुमाते हुए उसमें डिप कर रही हूँ ताकि चारों साइड से उसमें मसाला बहुत ही अच्छे से कोट हो जाए। अब हमारा ऑयल गर्म हो चुका है तवे पे। मैंने यहाँ पे एक स्लाइस प्लेस कर दिया है, आप दो तीन रख सकते हो, मेरा तवा बड़ा है इसलिए मैंने यहाँ पे दो रखा है। उससे ईजी होगा मेरे लिए सेकना, इसलिए मैंने ज़्यादा यहाँ पे गैदरिंग नहीं करी है। और अगर आपको लगे ना कि उस पर मसाला नहीं लगा हुआ है तो आप अपने हाथों की मदद से उस पर थोड़ा थोड़ा ना प्याज या इस तरीके से आप डाल सकते हैं। तो मेरा अब हम उसे फ्लिप कर लेंगे, एक साइड से आपको दिख रहा होगा ये पक चुका है तो हम दूसरे वाले को भी उसी तरीके से यहाँ पे पलटते हुए और थोड़ा सा प्रेस करते हुए हम उसे अच्छे से पका लेंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे कि वो अच्छे से क्रिस्पी और करारे हो रहे या नहीं हो रहे। यहाँ पे थोड़े-थोड़े ना मैंने साइड्स पे भी सेक लिया था, तो आप थोड़ा-थोड़ा साइड्स पे भी पलटते हुए सेक ले तो उससे किनारे जो हैं वो भी हमारे अच्छे से सिक जाएंगे। अब आपको दिख रहा होगा हमारा कितना बढ़िया सिक चुका है, bread pakora हो गया तैयार। बिल्कुल हेल्दी है और काफ़ी बढ़िया भी बनता है, बिल्कुल भी टेस्ट में ना आपको डिफरेंस नहीं लगेगा, इवन ज़्यादा टेस्टी लगेगा ये bread pakora. तो अगर आपको मेरी रेसिपी या मेरे वीडियो पसंद आते हो सो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें। And thank you for watching my videos.